नमश्कार दोस्टों इस वीडियो में हम देखेंगे कि इन्यओंट्री सॉफ्टर के अंदर किसीवी क्रेडिट सेल के एकिस जो में पेमित रिसी की है इसको से लिक करेंगे यहां पे हमें आम इन संफे सी रिसीव हुए है हम थाम इजए की अदर जो भी अपने अंदर जिस मोर में आपने ऐसी याद पर खेंट यहां पर रे फिन्ज डांजक्शन के आंदर अटपर करें एड़ पर क्लिक करते ही आप कोई विंडू मिलती है जिसके अंदर जो भी इंवाइसेश हैं उस पार्टी में जिस जो भी क्रडिट पर्चेस की है वो सारे के सारे इंवाइस के नंबर ओ डेटेयल्स दिखती है इसमें जाके आप एक इनवाइस इसके गेंस आपने पेमेंट रिसीव की है उसको से लेकरें यहां पर 35,000 इस इनवाइस के गिए इसके हम इसको यहां पर से लेकर देरों के प्रेस करें कब्रेंग बिजनस में ऐसे होता है कि हम जो पार्टी है वह एक लंसम आउंड देती है जिसे स्पोर्स कीजिए हमें 40,000 रुपीस रिसीव हुए और व सारी पार्टी का नाम, आमांट इतना भी रिसीव हुए संपोर्स कीजिए यहां पर हमें 40,000 रुपी रिसीव हुए और पेमेंट मूर कैश ही था यहाँ पर जाके हम यहाँ पर जो भी invoices जिसके against हमें payment receive हुए वो select करेंगे मान लिजे कि जो 35,000 रुपे हमें receive हुए हैं वो invoice 2 के against हैं और बाकि जो 5,000 रुपे हैं वो हमें invoice 3 के against मिले हैं तो हम यहां पे जाके 5,000 रुपे अमाउंट पे क्लिक करें, माउट से क्लिक करें और यहां पे हम 5,000 रुपे टाइप करके प्रेस कर सकते हैं तो इस तरह से आपकी जो पेमेंट है वो रिकॉर्ड हो गई है हमने जो पेमेंट की थी invoice 1 और invoice 2 & 3 के अगेंस्ट वो पेमेंट हमारे हां रिकॉर्ड हो गई है तो दोस्तों हमने सीखा इनवेंटरी software के अंदर किसी भी credit sale के अगेंस्ट हम receipt कैसे record कर सकते हैं